देखिए यहाँ पे आपको दिख जाएगा ये डिवाइस, ये है Brake Accelerator. इसे Brake Accelerator कहते हैं, जो हर कोच के नीचे लगा होता है। और ये कहाँ जुड़ा होता है, ये यहाँ पे आप देखेंगे तो
बहुत सारे लोगों ने मुझसे ये कमेंट करके पूछा है कि सर LHB coach के अंदर जो Brake Accelerator डिवाइस लगा होता है उसके ऊपर एक वीडियो बनाइए, उसकी जानकारी दीजिए। तो आज के वीडियो में हम Brake Accelerator के ऊपर बात करेंगे। अब मैं बहुत ही आसान भाषा में आपको ये समझाने की कोशिश करूंगा कि LHB के अंदर ये Brake Accelerator क्यों लगा होता है और इसका काम क्या है या फिर ये कैसे काम करता है। बहुत सिंपल सा वीडियो होगा, बहुत छोटा सा वीडियो होगा, ध्यान से देखिएगा आप, मुझे उम्मीद है कि समझ जाएंगे कि Brake Accelerator ka kaam क्या होता है। तो देखिए जो Brake Accelerator डिवाइस है ये सिर्फ LHB के अंदर होता है, ICF और गुड्स के अंदर नहीं होता है। और इस डिवाइस के वजह से जो LHB रेक का जो ब्रेकिंग डिस्टेंस है वो कम हो जाता है। तो सबसे बड़ा फायदा तो इसका ये होता है कि ब्रेकिंग डिस्टेंस कम हो जाता है रेक का, ट्रेन का। तो ये हो गया Brake Accelerator का फायदा। अब ये क्यों लगता है, इसका काम क्या है या फिर कैसे काम करता है या फिर ये कहाँ लगा होता है, वो सारी चीज़ें भी अपन जान लेते हैं। चलिए वीडियो को लाइक कर दीजिए अगर अभी तक आपने लाइक नहीं किया है तो, और चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन दबा दीजिएगा, क्योंकि आपको ऐसे बड़े इंटरेस्टिंग वीडियो यहाँ पे हमेशा मिलते रहेंगे मैकेनिकल C&W से जुड़े हुए। तो देखिए Brake Accelerator का मेन काम है ब्रेक को एक्सेलरेट करना, यानी कि जल्दी से जल्दी ब्रेक लगाना। जी हाँ, Brake Accelerator का काम है जल्दी से जल्दी गाड़ी में एक बराबर ब्रेक लगाना। पहले क्या होता था ICF कोच में, अगर मान लीजिए कि पीछे के किसी कोच में चैन पुलिंग होता था तो वहां से बीपी पाइप जो होता है, brake pipe, उसमें लीकेज पैदा हो जाती थी, जिसके वजह से बीपी का प्रेशर कम हो जाता था और गाड़ी में ब्रेक लगता था। लेकिन LHB में क्या है, जैसे ही चैन पुलिंग की जाती है और प्रेशर 1.5 से ज़्यादा ड्रॉप होता है तो इस चीज़ को Brake Accelerator सेंस कर लेता है, यानी Brake Accelerator को पता चल जाता है कि जो बीपी brake pipe है उसका प्रेशर 1.5 से ज़्यादा ड्रॉप हो चुका है। इस कंडीशन में Brake Accelerator डिवाइस है वो एक्टिवेट हो जाता है, और एक्टिवेट होने का मतलब ये हुआ कि वो बीपी पाइप के प्रेशर को जीरो कर देता है। इसका काम यही है कि जैसे ही डेढ़ केजी का प्रेशर बीपी यानी brake pipe में कम होता है तो ये एक्टिवेट होता है और ट्रेन में फौरन ब्रेक लगा देता है। हर कोच के अंदर एक Brake Accelerator होता है और जैसे ही बीपी पाइप में डेढ़ केजी का प्रेशर कम होता है तो हर कोच का जो Brake Accelerator होता है वो एक्टिवेट हो जाता है और बीपी को ड्रॉप कर देता है। तो इससे क्या होता है, एक साथ शुरू से लेके आखिर तक के कोच में एक साथ बीपी प्रेशर ड्रॉप होता है, जिसके वजह से पूरी गाड़ी एक साथ रुक जाती है और जल्दी रुकती है, जिसके वजह से ब्रेकिंग डिस्टेंस भी कम होता है। तो Brake Accelerator का काम बस इतना होता है, गाड़ी में इंस्टेंट ब्रेक लगाना। और ये कब एक्टिवेट होता है, जब बीपी का प्रेशर 1.5 केजी से कम होता है। जैसे ही 1.5 केजी तक ड्रॉप होता है उसके बाद ये एक्टिवेट होता है और पूरे गाड़ी में ब्रेक लगा देता है। चैन पुलिंग की जाए या फिर ड्राइवर के द्वारा 1.5 केजी ड्रॉप किया जाए, ये इंस्टेंट ब्रेक लगाता है एक्टिवेट होने के बाद से। अब यहाँ पे Brake Accelerator जैसा कि आपने समझा, अभी सुना मुझे कि Brake Accelerator बीपी के प्रेशर को ड्रॉप करता है। तो इसका मतलब सिंपल सा ये हुआ कि जो Brake Accelerator होता है वो बीपी के साथ जुड़ा होता है, यानी Brake accelerator बीपी पाइप के साथ जुड़ा होता है और जैसे ही एक्टिवेट होता है प्रेशर को ड्रॉप कर देता है।
तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ Brake Accelerator आखिर कोच के अंदर कहाँ लगा होता है। अभी तक तो हमने ये देख लिया, समझ लिया कि Brake Accelerator ka kaam क्या होता है, लेकिन ये कोच के अंदर कहाँ लगा होता है, कैसा होता है, मैं आपको वो भी दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पे आपको दिख जाएगा ये डिवाइस, ये है Brake Accelerator. इसे Brake Accelerator कहते हैं जो हर कोच के नीचे लगा होता है। और ये कहाँ जुड़ा होता है, ये यहाँ पे आप देखेंगे तो ये F P, B P pipe है, यानी कि brake pipe. ये brake pipe से यहाँ पे एक टी के मदद से ब्रांच पाइप बाहर होता है और इससे ये Brake Accelerator जुड़ा होता है। यहाँ पे इसको आइसोलेट करने के लिए एक यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे एक कॉक दिया हुआ है, जिसके मदद से इस हैंडल को घुमा के इसको हम जब चाहे यहाँ पे डमी कर सकते हैं। अगर किसी वजह से इसमें कोई प्रॉब्लम आ जाए या ये माल फंक्शनिंग करने लगे, इसको बंद करने की जरूरत पड़े, तो हम इस हैंडल को घुमा के इसको हम जब चाहे यहाँ पे डमी कर सकते हैं। तो यहाँ पे देख लीजिए कुछ इस तरह का होता है। ये Brake Accelerator बहुत सारे लोगों ने देखा नहीं होगा। और ये यहाँ पे देखिए तो ये brake pipe से यहाँ पे ब्रांच पाइप की मदद से बाहर निकल के ये जुड़ा होता है। तो हर LHB और ट्रेन के अंदर, हर LHB coach के अंदर आपको ये Brake Accelerator डिवाइस देखने को मिलेगा। यहाँ पे ये नॉन एसी कोच है तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे काफ़ी स्पेस है और यहाँ पे ये आसानी से देखने को मिल जाता है। लेकिन अगर ये एसी कोच होता तो इतनी आसानी से आपको देखने को नहीं मिलता, क्योंकि एसी कोच के नीचे बड़े-बड़े बैटरी बॉक्स होते हैं, वाटर टैंक होता है, जिसके मदद से स्पेस काफ़ी कम होता है। तो मुझे उम्मीद है कि अब आपको समझ में आ गया होगा कि Brake Accelerator डिवाइस कैसा दिखता है, या फिर वो कहाँ लगा होता है, या फिर उसका काम क्या होता है।